Welcome to the part 1 video of Backwaters. Backwaters is the official management fest of I am Koi Kod and this is Backwaters 2024. Backwaters I am K का management fest है जिसकी तयारियां महीनों पहले और इसके events हफ्तों पहले से चार्ल हो गय थे. इन तो तीन दिनों में हमको पूरा compile करके present करना था as a management fest जैसे के finale rounds and this is the beautiful ambience of casino. I am में आते वे आपको पढ़ना लिखना आए ये भी उतना ही important है जितना आपको पोकर या पत्ते खेलना आना. And you know what? Second year में के लेक्टिफ भी है जिसमें वो अपको प्रॉपर पोकर प्लेइंग भी सिखाते हैं. And as you can see, it is very high in demand. आन बार हमको क्या? हमको तो नंबर आएंगे नी? हमको तो अपने आप सीखना है. Curtain Reveal के फंक्शन के साथ कई सारे गेम्स खिल रहे थे लोग जैसे कि तिक टैक टो, टग ओफ वार और हाँ बो एंड आरो भी. फिर सिल्फिला शुरू हुआ लेट नाइट जैमिंग का. और लेट नाइट को एक लोकल बैंड आने वाली थी, पर रास्ते में मुझे दिखा मेरा सज़ता हुआ कैंपस. मैंने कहा न, ये साल में एक बार शायद एक दो करोड का टेंडर दे देते के भाईया पूरा कैंपस सजाना है. अस्वीर तेरी एक निये में मुझे पूरा कैने पूरा कैंपस विजट के लिए प्गीप 01 बैचायखे एक यारे इस आर इनक देनाए लिए पर रहनाए. जिसमें कई सेमिनार्स के बाद और वेबिनार्स के बाद भी एक fun activity MasterChef हमारे campus में organize किया गया जिसमें the participating team have to cook savory and a sweet dish with creativity, innovation and पता नहीं क्या क्या So technically इस campus में induction रखना allowed नहीं है लेकिन MasterChef में participate करने के बाद they expect कि आपके पास सब कुछ होना चाहिए बरतनोजा और गैस सिलेंडर सब कुछ कुल मिलाके 11 टीम with maximum of five members each ने participate किया थो और सब एक से एक dishes बना रहे थे जिसका basic तो अधरुक लहसन का paste और प्यास टमाटर ओविसली होंगे ही हमारे डिश थी गाजर का हलवा और पाव भाजी सब लोग मिल करके अपने अपने आइडम स्कूप कर रहा है सब ने मिल के एक से एक dishes बना डाली यार लजानिया से ले करके पाते नहीं कौन सा लेक्टिस पेक्टिस केक और what kind of innovation they made मगर ये फिलहाल स्क्रीन पे हमारा गाजर का हलवा तयार हो रहा है हमारे friends हमें support करने के लिए और cheer करने के लिए आएवे थे पर देखते ही देखते ही दो घटे बीटने के साथ हम पाव भाजी का preparation करने लगे with the magical hands of Tanya तो तब तक हमारा गाजर कारवल तयार हो चुका था but I thought कि मैं भी थोड़ा social loafing को छोड़के कुछ acting तो करी लेती हूँ देख रहे हो आप हमारी delicious लगती भी भाजी मगर ये तो सिर्फ शुरुआत है हमारे बगल वाला टेबल बहुत ही खुबसूरत सा कुछ तो बना रहा था with pasta and cheese cake kind of stuff तो टीम जायका जिनके actual name of food तो मैं भूल गई बट बट दो गंटे की महनत के बाद हमारी पाव भाजी और सारी अलग अलग टीम्स की बहुत सारे dishes बन के हो चुकी थी तयार जैसे की कचोरी बिर्यानी कुछ तो कुछ ट्विस्ट वाली तेरे मेरे नाम वाले अच्छे अच्छे dishes काफी महनत के बाद जो खूबसूरत dishes तयार हुई थी वो आपके screen पर आपका मूलल चाने के लिए मैंने डाल दिये हैं कुछ तो देखने में बहुत खूबसूरत थे और बनाने वाले तो और भी खूबसूरत लेकिन टेस्टिंग के बाद जो हुआ उसका अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते क्योंकि मैं उसको record नहीं कर पाई मैं अभी उसमें भागिदार थे तो professors judges थे और जैसे ही वो टेस्ट करते थे हम बिना चमच के हाथ पाउं कुछ भी लगा कर अपनी मूँ तक पहुँचाने के जोर में लग जाते थे प्रेजंटिंग यूदा बैंड अनुराग हलदार गाया तो कुछ खास नहीं पर लाइटिंग और स्टेज की वज़े से बहुत मज़ा है अपने लास्ट काने से शारुखान को च्रिप्यूट दियो और हमने इसके बाद पूरे दिन को ताता बाइबाई किया झाल जएटकार बाइबाई। आएटकार खास प्रिप्यूट काने झाल चाल झाल अनुराइबाई कि आएबाई।